हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूं अपने एक नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम हैं अमेठी के जनपद अमेठी में। आप सभी को पता होगा कि अमेठी ज़िले में आरिफ भाई हैं, काफ़ी लंबे समय से वायरल चल रहे थे। वो उन्होंने एक सारस पंछी की मदद की थी। दरअसल बात यूँ था कि उनको सारस पंछी जिस हाल में मिला क्या ही बताएं, कोई भी किसी की मदद नहीं करेगा। दोस्तों सारस पंछी का जो पैर था वो टूटा हुआ था और इसी दौरान जब आरिफ भाई को मिला तो आरिफ भाई ने उन, वो उनको घर ले आए और उनके साथ अच्छा व्यवहार किया और उनका पट्टी मरहम किया। जब वो ठीक हो गया तो उन दोनों के बीच में काफ़ी प्यार व्यवहार हो गया, दोस्ती एक तरीके से मिसाल कायम हो गया, है ना, एक तरीके से इतिहास बन गया इस चीज़ को लेके कि सारस पंछी के साथ इनका कैसा व्यवहार कैसा प्यार था। तो अब हम बात करें, जब वीडियो वायरल हो रही थी तो हम नहीं आए, हम वजह था क्योंकि सब पहुंच रहे थे। अभी अभी के टाइम की बात करें तो अभी यहाँ दिखा दो जरा इस साइड में, अभी यहाँ पे कोई भी नहीं है, ना कोई यूट्यूबर है, ठीक है। पहले लोग आते थे वायरल करने के लिए खुद की वीडियो, लेकिन अब कोई नहीं आ रहा उनको सपोर्ट के लिए। Because मैं आपको बता दूं कि उनके ऊपर भी जब सारस को यहाँ से लेके गए है ना चिड़ियाघर में, है ना, Van Vibhag वाले, तो आज के डेट की हम बात करें तो उनके ऊपर भी शायद मुकदमा हो गया है, मुकदमा दर्ज हो गया है। उन्होंने अपने वीडियो में बताया था। तो हमारे पास जैसे वीडियो पहुँची तो हम तुरंत आए। हमने कहा भाई अगर हम उस टाइम नहीं आए थे, इस टाइम हमें जाना चाहिए, हमें उन, उनको हमारे सपोर्ट की ज़रूरत है। और मैं आपको फिर से कहता हूँ कि सपोर्ट करिए, सपोर्ट बहुत बड़ी चीज़ होती है और ख़ास तौर से पब्लिक का सपोर्ट, है ना। तो अभी आ, हम जो है कि आरिफ भाई के घर पे हैं और आरिफ भाई से मुलाकात नहीं हो पाई because वो घर पे नहीं है। तो उनके पेरेंट्स हैं, उनके अभी फैमिली वाले हैं, तो हम इनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार मैम,
जो खा बताई बताई।
आ, आप कौन है मैम उनकी, आरिफ भाई की?
अम्मी अम्मी है आरिफ के।
अच्छा, तो आरिफ भाई अभी अभी नहीं है?
ना ही भैया नहीं ना।
अच्छा, तो ये आरिफ भाई की माँ है, बहुत अच्छा लगा इनसे बातचीत करके। और रमज़ान का टाइम है, पूरा एकदम सन्नाटा है यहाँ पे, तो हमने सोचा इनसे बातचीत किया जाए। ये बताइए, सारस पंछी को जब यहाँ से लेके गया तो आप थी यहीं पे?
हाँ रही न खड़ी रही न महू ले गए हैं तो।
अच्छा,
हाँ वो उस खेत में खड़ी रही है बबूर के पास खेते में रही वहाँ से फिर कहीं है बड़ी बेर ताइन वह कहीं गाड़ी आ गई से फिर आरिफ गए हैं ले आए हैं।
हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा, तो कोई नोटिस वगैरह दिया था कि डायरेक्टली ऐसे?
बुला के फिर आई तो चढ़। ना ही डायरेक्ट लेके नोटिस वोटिस कुछ नहीं आई ना ही नोटिस नहीं आई।
कोई नोटिस नहीं। तो किसी ने इन्फॉर्म किया था या फिर उनको पता चला था सोशल मीडिया के माध्यम से?
अब आ, वो का कहा गाड़ी वाड़ी लेके आए हैं तो आरिफ कहूँ जा रहे थे गाड़ी में बैठ गए थे तो फिर जो है आए गए थे उतर गए हैं तो कुछ गए बैठे उठे तो कहीं हम चिड़िया ले जाए आई हैं।
अच्छा, चिड़िया ले जाने हैं।
हाँ।
तो दोस्तों अभी उनकी अम्मी हैं जो कि हम इनसे बातचीत कर रहे हैं। और एक चीज़ आपको हम बता दें कि जब चिड़ियाघर में उसको लेके जाके कैद किया गया था तो क्या वहाँ से वो वापस आया था क्या? तरह तरह की वीडियो वायरल हो रही हो, आप लोगों ने भी देखा होगा। तो हमने कहा क्यों ना इसको क्लियरफाई किया जाए, है ना। तो क्या कभी उड़ के आया था यहाँ पे?
ना ही हियाँ कभी नहीं आई एको दिन हियाँ उबे नहीं भाई।
हम्म। अच्छा, कहीं और उड़ के गया था, इसका पता है आपको?
अब कहाँ तक हम बताए न पउबे और कि हाँ रही हैं रुकी रही कहूँ गए एक आध दिन फिर उठाए ले गए वही सब है।
अच्छा चलिए ठीक है। तो अभी अब अच्छा वो उठा ले गए।
हाँ वही ले गए वन विभाग वाले।
तो आरिफ भाई का भी क्या है? आरिफ भाई उसको लेके कुछ सैड अपसेट है?
आरिफ तो परेशान है आरिफ है नहीं भैया अब का बताई हम कहने से मिलबे नहीं है।
अच्छा अच्छा, आरिफ भाई तो अभी है नहीं, खैर मुलाकात नहीं हो पा रहा है। और अभी आप उस पंछी को लेके क्या कहना चाहते हैं कि जिस तरीके से उनकी दोस्ती थी?
अरे जिस तरीके हमारे यहाँ रही है बंद नहीं रही खुल के चुन वैसे न का आज़ाद कह दिए या तो हमें दे दिए नहीं तो का कहा थी मैं ओका पिंजड़ा में बंद करे हैं कानपुर में चिड़ियाघर में हाँ।
हम्म, बंद। कानपुर में बंद किया। पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, पहले यहीं पे थे, अ, शायद सलो सलवन करके यहीं पे चिड़ियाघर में लेके गए थे उसको, और फिर निकल के कहीं दूर दराज गया था वो, ये बात शायद सच है। फिर उसके बाद वहाँ से ट्रांसफ़र किया गया उसको कानपुर के चिड़ियाघर में। तो अभी हम भैया से बातचीत करते हैं। क्या नाम है भाई आपका?
मोहम्मद अरमान।
मोहम्मद शाह, क्या बात है, बहुत बढ़िया नाम है मोहम्मद भाई। आप क्या कहना चाहते हो जैसे चिड़िया, अ, जो सारस को लेके गए यहाँ से वन विभाग वाले, उसके बारे में क्या कहना चाहते हो?
हम तो यही कहना चाहते हैं कि यहाँ जैसे खुला था बिल्कुल आज़ाद था वैसे वहाँ भी खोल दिया जाए बिल्कुल आज़ाद रहे।
हाँ। आप क्या कहना चाहते हो भैया?
अरे जैसे यहाँ आज़ाद था वहाँ भी अब उसको बंद करके रखे हैं।
बंद कर दिया।
हाँ वो तो यहाँ भी आज़ाद था अब उसको वहाँ बंद करके रखे हैं। आज पेपर में पता चला वो खाना भी नहीं खा रहा है। अभी हम फिर सोशल मीडिया पर ऐसे देखे पेपर में आया था।
तो खाना कहाँ कहाँ से खाएगा? जिस बंदे ने, आरिफ भाई ने उनकी जान बचाई और उनसे उनको अलग कर दिया गया है ना। आरिफ भाई जब चलते थे, मैं बता दूं आपको, तो बाइक के साथ साथ वो भी उड़ता हुआ जाता था, है ना, ठीक है। तो अभी आप क्या कहना चाहते हो, जैसे आरिफ भाई से उनकी इतनी लगाव थी, अभी उनके ऊपर जो है कि शायद मुकदमा दर्ज हो गया, तो इस बारे में क्या कहना चाहते हो, ये गलत है ना?
गलत तो है ही वहाँ यहाँ भी आज़ाद था वन विभाग वालों ने मुकदमा कर दिया।
अच्छा एक बात बताइए, जैसे आपने हमारी जान बचाई है ना, मान लो आपने किसी की जान बचाई, तो किसी की जान बचाना, किसी की मदद करना क्या गलत है कहीं से?
नहीं गलत कैसे वो तो बहुत अच्छा काम किए।
बहुत अच्छा काम किया ना, और ख़ास तौर से बहुत ही अच्छा काम किया। और लोग उन्होंने तब मदद किया जब उसके पैर सलामत नहीं थे, उसके पैर टूट गए थे। दोस्तों वन विभाग वाले तब कहाँ थे जब वो लावारिस की तरह यहाँ वहाँ भटक रहा था, जब आरिफ भाई को मिला। तो फाइनली दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हमने कवर कर लिया, और इधर हम इनके घर की तरफ दिखाते हैं ओवरऑल इनका व्यू, घर का व्यू है ना। थोड़ा बाहर की साइड आइए। यहीं पे सारस रहा करता था, घूमता था, टहलता था। लोग कहते हैं कि उसको बंधक बनाया गया था। बंधक तब नहीं, अब बनाया गया है दोस्तों। और मैं आपको इधर से दिखा दूं, थोड़ा इधर आइए कैमरामैन, तो ये देख पा रहे होंगे, ये है वही घर आरिफ भाई का, जो कि केजीएफ के नाम से फेमस चल रहे हैं अभी। हम उनसे मुलाकात करने नहीं आए थे, हम उनको सपोर्ट करने आए थे। और दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग उनका सपोर्ट करें, उनके ऊपर जो मुकदमा दर्ज हुआ है उसको रिमूव कराएं। सारस को वहाँ से बंधक बनाया गया, उसको रिमूव कराएं वहाँ से, उसको वहाँ से आज़ाद कराएं। आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। रखिएगा अपना ख्याल नए वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय।